दोस्तों यह ओलियंडर या कनेर की कटिंग्स लगायना आप लोगे से शेयर किया हुआ है और यह जो प्लांट है अभी कम से कम 42 डेज के हो चुके हैं तो आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं बहुत अच्छी ग्रोथ है इसकी मतलब लीव्स वगर आप खुद देख सकते हैं का चालेश दिन से उपर जब हो गया है तो आप खुदी देख सकते हैं कि इस प्लांट को अभी न्यूट्रिशन के जरूरत है इस समय अगर थोड़ी गर्मी कम है आपके वाँ आप जो है इनको अलग-अलग भी कर सकते हैं लेकिन इनके रूर्स बहुत जादा अभी तक भी न सेट कर सकते हैं तो मैं इसलिए अभी सिर्फ इस प्लांट को जो है अच्छे से न्यूटिशन दे दूंगी ताकि इसी में यह बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करें और जो है इसमें पिंचिंग भी कर देंगे ताकि यह मल्टिपल ब्रांचेज भी निकाल पाए ताकि प जगाने से लेकर फूल किस तरह से लाया जाया वैसे तो 45 बेज में ज्यादा तर जो प्लांट उसमें पूल आ जाते हैं 55 दिन के अंदर जरूर से आ जाता है अगर न्यूटिशन आपने टाइम पर दिया होगा मैं इस प्लांट में थोड़ा सा लेट हूं न्यूटिशन दे दे देते हैं कि अभी यहां पर बीच बीच में बारिश भी आनी स्टार्ट हो गई है तो इसलिए मैं जो है इसमें न्यूटिशन अभी दे रही हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले जो इसके मिट्टी को अच्छे से गुड़ाई कर लेंगे बहुत जादा अगर आप का प्लांट 35 दिन से आसपास है तो मैं यहां पर वर्मी कंपोस्ट दे रही हूं वर्मी कंपोस्ट में जो है पूरा कंप्लीट खाद होता है हमारे प्लांट के लिए यह 8 इंच के गंबले में लगा हुआ है और यहां बहुत सारे प्लांट आप खुद देख सकते हैं अच्छे है आपका प्लांट आपका जो प्लांट है वह काफी अच्छे से तररीके से ग्रोथ करेगा और प्लांट के लिए अवर्मी के लिए तरहां रहते हूं और यहां बॉन मील दे रही हूं ग्रोथ कृत्ष knockingowож का आप से अच्छे से प्राइः तो दो चम कोचछ बहे और ये दोनों चीजे मैंने आपर दिया है और इसके अलावा भी एक चीज जो है वो है सीवीड ग्रैनवल तो ये मैं देने वाली हूँ आप देख सकते हैं एक चम्मत जितना सीवीड में जो हमारे बाकी जो न्यूटिशन्स इन चीजों में नहीं रहता है वो इसमें मिल जात हमारे जो न्यूट उसके लिए इससे जो है पूरे प्लांट की ओवरॉल ग्रोथ होनी ही है तो बस इस तरह से देने के बाद में हलके हलके से जो है गुराई कर देना है जो भी आप प्लांट लगा रहे हैं कटिंग लगाने के बाद आप 35 दिन के बाद नियूटिशन्स दे सकते हैं क्योंकि रूट इतनी डिवलफ हो जाते हैं कि वो नियूटिशन्स ले पाता है और आपका जो प्लांट है वो अच्छी तरीके से ग्रोथ कर पाता है ठीक है आप पासा दिन उपर नीजे हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं मेरा भी ये प्लांट आप देख सकते हैं अब इसमे अच्छे से पानी दे रहे हूँ और इसी तरीके से आप भी कटिंग लगाईये। सुमर सीजन में भी आप लगा सकते हैं अभी भी आप कटिंग्स ग्रोव कर सकते हैं अगर आपके बहुत ज्यादा गर्मी है तो आप आप पॉलीथींस से कवर भी कर सकते हैं उस इसमें भी एक आत ब्रांचे है उनको कट कर दीजिये ताकि वहाँ से मल्टीपल ब्रांचे हमारी निकल कर आए और हमारा प्लांट बहुत अच्छ से घना बन पाए इसी एकी गंडे में हम हमारे सभी प्लांट को रेडि अच्छ से कर लेंगे इससे पहले मैंने आप लोग के साथ में बोगन विलिया का भी शेयर किया हुआ है, आप जाकर देख सकते हैं, बहुत सारे कटिंग्स मैंने ग्रोग किया और उनको सक्सेस्पुली रिपॉर्ट किया, न्यूटिशन वगरा देनी का भी वीडियो है, इसी तरह से जो है आपके जो गुड़ल का है, उसका भी अलग से वीडियो किया हुआ है, तो आप जाकर देख सकते हैं, चैनल एक बार विजिट कीजिए, और आप भी कटिंग्स ग्रोग कीजिए, बस यही चीज है आज आप लोग के साथ शेयर करना था, और आप खुद ही देख सकते हैं, कितने सार और लियंडर के जो कटिंग से वो बिल्कुल हेलदी तरीके से ग्रोथ हो चुका है, तो यह था दोस्तों, मेरा आज का वीडियो, अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो आप इसे लाइक और शेयर भी कर सकते हैं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, और मेरे से सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे लेटेस वीडियो इसकी नोटिफिकेशन के लिए आपको बैल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा थैंक यू फॉर वाचिंग दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ